अगर आप मुझसे Prelims के एक साल पहले पूछो कि सबसे ज़्यादा तंग आपको कौन से सब्जेक्ट करने वाले हैं एग्ज़ाम में रिकॉल करने में और रिवाइज़ करने में, मेरा आंसर होगा Modern History and polity. आप मुझसे एग्ज़ाम के 6 मंथ पहले सेम क्वेश्चन पूछो, मेरे पास आंसर तब भी सेम होगा, Modern History polity. आप मुझसे 2 महीने पहले पूछो, 15 दिन पहले पूछो, एग्ज़ाम से एक वीक पहले पूछो या फिर एग्ज़ाम की पिछली नाइट को पूछो, मेरा आंसर तब भी सेम रहेगा। एग्ज़ाम से एक रात पहले मेरा खुद का हाल तो ये होता था, बाकी सब ठीक है Modern History में, बस इतना याद रह जाए कि नॉन कॉपरेशन पहले हुआ था कि क्विट इंडिया पहले हुआ था। वो हाल होता है एग्ज़ाम में चीज़ों को रिकॉल करने का। और हम यहाँ पर इंक्लूडिंग मी और हम सब कोचिंग इंस्टीट्यूट्स, हम ये ज्ञान देते हैं कि देखो एग्ज़ाम में आपको ये कर लेना चाहिए था, वो कर लेना चाहिए था। जब हम एग्ज़ाम हॉल में बैठते हैं ना, तो चीज़ें बहुत डिफरेंट होती हैं, बहुत आसान क्वेश्चंस भी कई बार नहीं हम सॉल्व कर पाते। तो एंड में एग्ज़ाम हॉल में जाएगा क्या जो आप इस लास्ट के मंथ में रिवाइज़ कर लोगे ढंग से। तो रिवाइज़ करने के लिए Modern History को आप क्या कर सकते हो, कुछ सब्जेक्ट्स हैं जिनका वेटेज बहुत ज़्यादा है, ऐसे लगभग 30 से 40 टॉपिक हैं, बेसिकली 10-12 चैप्टर हैं आपके, उनका वेटेज बहुत ज़्यादा है। फिर कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिनका कंटेंट काफ़ी है बट उनका वेटेज बहुत कम है, ठीक है। कुछ ऐसे हैं जिनका कंटेंट एवरेज है, क्वेश्चंस भी एवरेज हैं। तो हम बेसिकली Modern History को 3 पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। पहला ब्रिटिश पॉलिसीज़, दूसरा Indian response to British policies. इन दो चीज़ों पे बहुत क्वेश्चंस पूछेंगे। इसके बाद आता है फ्रीडम स्ट्रगल से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं। इसके अलावा आप उन चीज़ों को अवॉइड कर सकते हो जो बेसिकली पाकिस्तान मूवमेंट से रिलेटेड हैं या फिर बहुत डेप्थ में जाके कॉन्सेप्ट पूछे हुए हैं, उनको आपको रिवाइज़ करना है। रिवाइज़ करते हुए जब आप Standard Books फॉलो करते हो Modern History के लिए, तो एक इशू आता है polity में, जो चैप्टर 1 है कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, संविधान का संवैधानिक विकास कैसे हुआ अंग्रेजों के टाइम पर, वो टॉपिक और जो Modern History में यही सेम टॉपिक दिया हुआ कई चैप्टर्स में दिया हुआ है, थोड़ा कंफ्यूजिंग है। तो बेसिकली सिनॉप्सिस में जो 20-20 50-50 सीरीज़ में हमने Notes दिए हुए हैं, एक बार वो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट यूट्यूब पर भी लेक्चर्स हैं वो पढ़ लेना। एंड कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट के जो डेमो है मैं आपको कंटेंट एज फ्री कंटेंट भी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है, वो एक बार आप रिवाइज़ कर लेना। जब आप Standard Books के बाद Notes कंसोलिडेशन में जाते हो, वहाँ क्या इश्यूज आते हैं। Modern History में बुक्स 3-4 हैं जो हम रेफर करते हैं, Spectrum versus Vipin Chandra. Mostly अब ये डाउट लोगों का ख़त्म हो गया, काफ़ी लोगों का, कि हम विपिन चंद्रा के बदले स्पेक्ट्रम पढ़ेंगे। लेकिन विद टाइम आपने देखा होगा, चाहे वो देशेर कथा वाला क्वेश्चन हो, रानी रुक्माबाई वाला केस हो, हुआ क्या कि Optional की किताबों से उठा के क्वेश्चंस बना दिए, या फिर DU Delhi university उसकी किताबों से उठा के क्वेश्चन बना दिए। अब बहुत सारी कोचिंग्स आपको इनके एब्स्ट्रैक्ट दे देंगी या फिर Test Series में यहाँ से क्वेश्चंस दे देंगी। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस बाउंसर्स की तरह आपको हर साल दिखेंगे, लेकिन उसके लिए एक बुक पढ़ना मेरे हिसाब से समझदारी नहीं है। मैं पर्सनली नहीं पढ़ के जाता, एग्जाम में क्वेश्चन चाहे छोड़ दें। जो मुझसे नहीं हो रहा नॉर्मल रिसोर्सेज में नॉर्मल एफर्ट डाल के, वो आपसे भी नहीं होगा, किसी से भी नहीं होगा, जब तक कि आप बहुत ज़्यादा सुपर ह्यूमन नहीं हो मेरे मुकाबले। और बेसिकली सुपर ह्यूमन्स से हमारा कंपैरिजन भी नहीं है। अगर मैं खुद को एवरेज माइंड की तरह कंसीडर करता हूँ तो मेरा कंपैरिजन आपसे होगा। जो सुपर ह्यूमन है ऑलरेडी, उनसे आपका क्या कंपैरिजन, वो तो ऑलरेडी सेलेक्ट होने वाले हैं, राइट। तो मेरे स्टैंडर्ड Notes में वो चीज़ें नहीं आएंगी। स्टैंडर्ड बुक मैं स्पेक्ट्रम या फिर ऐसे कोई भी कोचिंग जो स्पेक्ट्रम के Notes पढ़ा दे वो एक बार को रेफ़र कर लूँगा। अब Notes कंसोलिडेटेड कैसे दिखते हैं एक बार थोड़ा बात कर ले। synopsis IAS में आप जाना है 2020 50-50 सीरीज़, यहाँ चले जाना डेमो कंटेंट, यहाँ आप जाना 2020 50-50 सीरीज़ में इस फोल्डर में साइंस टेक का अगर आपको चाहिए पूरा ले लो। Modern History में एक चैप्टर अपलोड किया हुआ है, तो ये वो चैप्टर है जो हमें सबसे ज़्यादा तंग करता है, socio cultural reform movement, Hindi में भी मिल जाएगा आपको ये, ठीक है। तो इसको बेसिकली हमने synopsis IAS में ईजी करने के लिए पहले रिनाइसा पढ़ा दिया, फिर मूवमेंट्स को डिवाइड कर दिया। ईस्ट इंडिया में रिफॉर्म मूवमेंट कौन से थे, पर्सनैलिटीज़ कौन सी थी, उस हिसाब से हमने ये पढ़ा, उसी हिसाब से आपको पढ़ना चाहिए। फ्री डॉक्यूमेंट है, एक बार पढ़ लेना, आपके लिए बहुत बढ़िया रिवीजन मटेरियल होगा, ठीक है। ईस्ट इंडिया में रिफॉर्म मूवमेंट पर्सनैलिटीज़ क्या है, जो बुक में नहीं भी दी हुई हैं वो भी हमने इंक्लूड की, जैसे टैगोर से रिलेटेड आपको सारी पर्सनैलिटी मिल जाएंगी। जो भी आपको देखो यहाँ पर लिस्ट, बहुत एग्जॉस्टिव लिस्ट हमने बनाने का ट्राई किया बुक से कहीं ज़्यादा, ठीक है। इसके बाद वेस्ट इंडिया से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हो सकती थी, जितने भी ऑप्शनल की बुक्स में, वो सब चीज़ें हमने इंक्लूड करने की कोशिश की। नॉर्थ इंडिया से रिलेटेड, then south India से रिलेटेड। इसके बाद रिवाइवलिस्ट मूवमेंट की बात की। रिवाइवलिस्ट मतलब जो पुरानी वैल्यूज़ को रिवाइव करने की बात करते हो। तो ये 5-6 हेडिंग में बेसिकली कंटेंट बनता है। यहाँ आप पढ़ना, कोई भी टॉपिक आप देखो, रिनाइसा क्या होता है, इंडिया में नवजागरण कैसे हुआ, फेजेज ऑफ रिनाइसा, ये सब स्पेक्ट्रम में तो दिया हुआ भी नहीं है, right. Then Renaissance East India में बंगाल रिनाइसा क्या है, राजा राम मोहन रॉय, इस वे में आप पढ़ोगे उनके बारे में 3-4 पॉइंट्स। Then books पढ़ लो, सोशल रिफॉर्म उनके क्या क्या है, उनके जो जानकार हैं उनकी बात कर लो, बस खत्म। आत्मीय सभा अलग पढ़ो, उसमें कौन सी पर्सनैलिटीज़ थी वो पढ़ो। इस वे में आप चीज़ों को कंसोलिडेट कर सकते हो Modern History में। वन लाइनर्स हमेशा ज़रूरी होते हैं Modern History में, एनीवेज थोड़ा कम पूछता है, आर्ट एंड कल्चर मीडिएवल और एंशिएंट में ज़्यादा पूछता है, तो यहाँ इतनी नीड नहीं है। फिर इसके बाद हम बात करते हैं Important Topics. ये वो टॉपिक हैं, अगर आप मुझे चॉइस दो कि Modern History में मेरे पे टाइम कम है और मुझे रिवीजन करना है, तो मैं बस यही टॉपिक करके चला जाऊँगा। ये टॉपिक लिस्ट है 2020 50-50 सीरीज़ में। Modern History पर हम आते हैं। सबसे पहले ये दिया हुआ पढ़ लेना एक बार। ब्रिटिश पॉलिसी की जब हम बात करते हैं, white racism, socio cultural policy थोड़ा यहाँ देखना, इकोनॉमिक पॉलिसी से काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे हम, रिसेंटली भी पूछे, लैंड टेन्योर से रिसेंटली पिछले 4-5 साल में 2 बार क्वेश्चन पूछ चुका है। प्रिंसली स्टेट से रिलेशन अलग है, फॉरेन पॉलिसी अलग है, लोकल बॉडी अलग है, मतलब जो तरह तरह के जो पॉलिटिकल एंटिटीज़ हैं उनसे क्या रिलेशन है। Police reform, army reform, judicial reform, civil service reform, education policy, policy for press. Education policy से तो पिछला साल छोड़ दें, हर साल ऑलमोस्ट क्वेश्चन पूछ रहा है पिछले 5-6 साल से। फिर ब्रिटिश पॉलिसी में आता है कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, स्टार्टिंग से आप करोगे एंड तक, जब तक कि आपको आज़ादी नहीं मिल गई 1947 के एक्ट तक, वहाँ तक करो। और ये रिवाइज़ करना थोड़ा डिफिकल्ट काम होता है, तो इसमें जब आप पढ़ोगे तो बस एक तो ईयर वाइज आप देखोगे कि सपोज़ ये 1892 के एक्ट में ये हुआ, 1909 के एक्ट में ये हुआ, इस तरह से भी देखो। प्लस ये देखो इलेक्शन में किस तरह से डेवलपमेंट हुए, इस वाले एक्ट में ये हुआ, इस वाले में ये हुआ, इस वाले में इनको ये राइट दिया, इस वाले में ये राइट दिया, इस तरह से। तो वो चीज़ें थोड़ा जल्दी याद रह जाती हैं। अदरवाइज़ देखो इससे जो क्वेश्चन हैं थोड़े टफ होते हैं, बट लो हैंगिंग फ्रूट्स तो हैं। फिर इसके बाद Indian response to British policy, हमने कैसे रिस्पॉन्ड किया, ट्रेड यूनियन मूवमेंट, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। अब देखो मेरे खुद के नोट्स में ट्रेड यूनियन मूवमेंट में NM Lokhande लिखा हुआ था, ठीक है, नारायण मेघाजी लोखंडे मेरे कंटेंट में लिखा हुआ था, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा NM Lokhande, अब मुझे पता था, आता था, लेकिन एग्जाम में बस इतना माइंड वर्क नहीं है कि नारायण मेघाजी इसकी शॉर्ट फॉर्म ही NM हो सकती है, वो क्वेश्चन गलत कर दिया था। तो अब आप एग्जाम में कहो यार ये तो पढ़ा हुआ क्वेश्चन, तो कई चीज़ें ऐसी होती है एग्जाम में माइंड बहुत डिफरेंट वे में वर्क करता है। पीजेंट मूवमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, ट्राइबल और सिविल अपराइजिंग ये अलग है, ट्राइबल जो ट्राइब से रिलेटेड है, सिविल अपराइजिंग जो सिविलियन मूवमेंट है वो है। Social religious reform movement person पढ़ोगे आप, उसके ऑर्गेनाइजेशंस से क्या अलग अलग रिलेशन है वो पढ़ोगे, प्लस ऑर्गेनाइजेशन इंडिपेंडेंट वे में पढ़ोगे, उन्होंने क्या बुक पब्लिश की, क्या आइडियोलॉजी, इन्हीं पे ज़्यादातर क्वेश्चंस आते हैं। कई बार 60 to 70 in fact 80% time बन जाएंगे क्वेश्चन, और 10 में से 2 बार ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा जो आप कभी नहीं कर पाओगे। Then viceroy से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, कांग्रेस सेशन से रिलेटेड कम आते हैं क्वेश्चन, बट पता होने चाहिए, कहीं ना कहीं एलिमिनेशन में कुछ ना कुछ हेल्प कर जाते हैं। Then freedom struggle में आप क्या पढ़ोगे, इवेंट पढ़ो, कौन सा इवेंट हुआ, कौन सी पर्सनैलिटी उससे एसोसिएटेड है, then chronology. ये टॉपिक्स आपको रिवाइज करने चाहिए लगातार, आप एग्जाम तक रिवाइज करो, Modern History में सक्सेस रेट आपका काफ़ी हाई हो जाएगा। ये बात हुई इंपॉर्टेंट टॉपिक की। अब बात करते हैं Test Series की। देखो हमारे सामने चैलेंज क्या आता है, Test Series से काफ़ी क्वेश्चंस दिखते हैं, प्लस प्रीवियस ईयर से दिखते हैं। अगर मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिपीटेशन दिखाऊं तो आप Test Series पे अपना भरोसा खो दोगे। अगर मैं सिर्फ history की बात करूं तो history में 16 क्वेश्चंस थे जो आप सिनॉप्सिस के मटेरियल से सॉल्व कर सकते थे, 16 में से 12। 9 क्वेश्चन ऐसे थे जो आप सिर्फ प्रीवियस ईयर की हेल्प से कर सकते थे, ठीक है। 9 क्वेश्चन ऐसे हैं, और ये मेरे बनाए हुए तो नहीं है टॉपिक, ये 3 चलो मैं क्लेम कर लेता हूँ कि मैंने इनको इंक्लूड कर लिया, बट ये 9 क्वेश्चन कैसे थे? जैसे एंशिएंट मीडिएवल की हम बात कर चुके हैं, क्या क्या रिपीटेशन था। Modern History आप देखो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, 2017-16 कितनी बार पूछा है। अगर आप ये क्वेश्चन देख लो और 2017 का क्वेश्चन देख लो, आपको समझ आ जाएगा कि क्या क्वेश्चन पूछा हुआ है। गदर पार्टी से रिलेटेड क्वेश्चन, ऑप्शन देखो यहाँ पर, गदर पार्टी से रिलेटेड काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे, बट रास बिहारी बोस डायरेक्टली, ये 2003 का क्वेश्चन है। HSRA, यहाँ पे हमने गदर पार्टी की बात की थी, बरिंद्र कुमार घोष और ये यहाँ पर एलिमिनेट हो गए, HSRA के पार्ट थे। गदर यहाँ पे 2008 के ऑप्शन में रास बिहारी बोस, अगर आप जस्ट पढ़ के जा रहे हो बंदे के बारे में हो गया। Cripps mission again constitutional development से रिलेटेड चीज़ है। MSGP कहीं भी, मतलब ये तो आसान क्वेश्चन ही आप कंसीडर करो, 2016 में पूछा, कई बार पूछ लेते हैं ये क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन ऐसा है, एंट्री ऑफ यूरोपियंस, मेरे हिसाब से मैं चाहे कितना भी पढ़ जाऊँ ये नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। बाकी जो history के क्वेश्चंस हैं, ये वाले वीडियो देखना, how to revise art and culture, यहाँ मैंने बताए हुए हैं। तो Test Series का रोल देखो, प्रैक्टिस करने के लिए हो सकता है, एग्ज़ाम मोड में आप चीज़ें ऑप्टिमाइज़ कैसे करोगे उसके लिए हो सकता है, स्पीड टेस्ट के लिए हो सकता है, एक्यूरेसी के लिए हो सकता है। बट क्वेश्चंस तो प्रीवियस ईयर सॉल्व करो, उससे ज़्यादा हिट होने के चांसेस हैं। Test Series में आपको रैंडम बुक से कंटेंट मिल जाएगा, तब भी ये गारंटी नहीं है कि आप 4 आउट ऑफ 4 क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लोगे। मेरे हिसाब से प्रीवियस ईयर करो, 20-20 50-50 सीरीज़ कर जाओ, 4 में से 3 क्वेश्चन तो Modern History के आप प्रीवियस ईयर से ही कर ले रहे हो ना, तो फिर उसमें जो बची खुची चीज़ है 20-20 सीरीज़ में आप चीज़ें पढ़ते हो। तो ये चाहे आप सेल्फ स्टडी से करो, I am not telling कि आप सिनॉप्सिस का कोर्स ज्वाइन करो या यहाँ करो, ठीक है। जो फिलॉसफी है इन चीज़ों की सॉल्व करने की, उस चीज़ पे आपको जाना चाहिए। टॉपिक्स की बात कर ली, बुक्स की बात कर ली। बुक्स में देखो मैं एक दो चीज़ों में ज़रूर बात करूँगा, कोई एक सोर्स आपको रेफ़र करना चाहिए, मल्टीपल सोर्स रेफ़र करोगे ना, टाइम इतना कम है, सिर्फ ये एक डेढ़ महीने की बात नहीं है, आप ओवर the year, मैंने इस लेक्चर की शुरुआत भी ऐसे की थी, सबसे ज़्यादा स्ट्रेस देने वाले सब्जेक्ट्स में से एक है। तो ओवर the year भी आपको एक ही सोर्स इसमें रेफ़र करना चाहिए। जैसे जैसे हमारे अटेम्प्ट्स निकलते जाते हैं, फर्स्ट से सेकंड, सेकंड से थर्ड, हम क्या करते हैं, सोर्सेज डाइवर्सिफाई करते जाते हैं, चीज़ों को कंसोलिडेट नहीं करते। हम क्या करते हैं, स्टैंडर्ड बुक एक के बदले दो कर दी, दो के बदले हमने Test Series भी लगा ली, सोर्स कितने हो गए। सपोज़ आप Modern History के लिए एक स्पेक्ट्रम पढ़ लेते हो, दूसरी NCERT पढ़ लेते हो, सपोज़ दो हो गए। उसके बाद कहीं से आपने Notes ले लिए, 3 हो गए। टॉपिक्स तो चलो इसी का पार्ट हो गए, Test Series आपके लिए 4 हो गए, प्रीवियस ईयर आप 5 जाओगे। Current Affairs तो खैर Modern History में क्या ही होते हैं, बट थोड़े बहुत PT और Monthly के नाम पे लोग दे ही देते हैं Modern History में, 6 हो गए। कई सारी चीज़ें डुप्लीकेशन में 6 सोर्सेज, तो 12 सोर्सेज हमने AMC ancient media और कल्चर के लिए डिस्कस किए थे, 12 और 6 18 सोर्स आप history के लिए करो, कैसे एग्जाम में ले जाओगे। इसलिए अटेम्प्ट जैसे जैसे बढ़ते हैं ये ध्यान रखना है, अटेम्प्ट बढ़ रहा है हमारा, अटेम्प्ट के साथ में हम नंबर ऑफ सोर्सेज बढ़ा रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। अटेम्प्ट के साथ में हमें नंबर ऑफ सोर्सेज फिक्स रखने के, हमारे जितने सोर्सेज हैं वही करो, मैक्सिमम एक प्रीवियस ईयर ऐड कर लो, बस सिर्फ 1 से 2 सोर्स कर सकते हो। ऐसा नहीं कि first attempt, second attempt, third सब निकलते जा रहे हैं, आप अननेसेसरी अपना बर्डन बढ़ाते जा रहे हो। फिर Elimination Techniques के लिए आपको यूट्यूब पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स मिल जाएंगे। मैं तो उस एक्सपर्ट के लिस्ट में बहुत पीछे आता हूँ, फिर भी हमने ट्राई किया है कि थोड़ा बहुत आपको समझा पाएँ जो मेरी अप्रोच है, जैसे मैं निकाल लेता था Prelims हर बार, तो वैसे बहुत लोगों ने समझाया, लोगों ने 6 out of 6, 9 out of 9 prelims निकाले हुए। हमारे साथ अभी एक फैकल्टी जुड़ने वाले हैं, उन्होंने 15 PSC के Mains लिखे हैं, UPSC के 6 आउट ऑफ 6 लिखे हुए हैं, प्लस 15 PS अलग अलग PSC के 15 Mains लिखे हैं। आप परसेवरेंस समझो, बट कहीं ना कहीं कुछ इश्यूज भी होंगे, राइट। तो वो एनीवेज Prelims में ये बंदा मेरे से तो हज़ारों लाखों गुना बड़ा मास्टर आदमी है, ठीक है। तो इसीलिए Elimination Techniques आप जैसे भी सीखो करो, वो आपको कहीं ना कहीं हेल्प ज़रूर करेंगी। हमेशा 100% एक्यूरेसी नहीं होगी, अगर 50% भी 10 में से आपको 5 क्वेश्चन का भी एज दे जाती, 4 का भी दे जाती, तो भी आप प्लस पॉइंट में हो। Current Affairs के लिए देखो न्यूज़पेपर मैं अगेन इसमें भी वही सेम चीज़ कहूँगा जो Environment में और AMC art and culture वगैरह वाले में कहा था। न्यूज़पेपर फ़िलहाल टाइम है नहीं, PT पढ़ा है किसी का तो PT पढ़ लो, Monthly पढ़ा है तो Monthly पढ़ लो, डुप्लीकेशन मत करो। डुप्लीकेशन में साथ में एक चीज़ और करना, फॉर एग्जांपल इसमें राजा राम मोहन रॉय की बात कर दी Current Affairs में, तो आप बस एक लाइन पढ़ो। सपोज राजा राम मोहन रॉय के बारे में इतना बड़ा आर्टिकल लिखा हुआ हाफ पेज में, वाई न्यूज़ इतने में लिखा होगा, इसको पढ़ो, बाकी को आपको कट कर देना है। तो पूरा जो आपका PT या Monthly ये सारी चीज़ें 40 पेज से 4 से 5 पेज का रह जाएगा Modern History के लिए। टोटल आर्ट एंड कल्चर का सिनॉप्सिस का जो PT बनता है ना 15-16 पेज में ख़त्म हो जाता है, जो मेन न्यूज़ है। Mains वगैरह आपको अवॉइड करने पड़ेंगे, ये चीज़ तो आप बिल्कुल गांठ बांध लो। प्री निकल गया तो Mains वेंस अपने आप हो जाएगी तैयारी। गाइडेंस सीरीज़ में यहाँ हम बाकी सब्जेक्ट भी एक एक करके अगले 2-3 दिन में डिस्कस कर लेंगे कि क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है। कोर्सेज़ में अगर आप चाहो इस टाइम भी तो मैं आपको ये 2 कोर्स सजेस्ट कर सकता हूँ, MSGP और 2020 सीरीज़। अगर CSET में आपको दिक्कत है CSET join कर सकते हो, बहुत शॉर्ट कोर्स है। बाकी सिनॉप्सिस के कोर्सेज़ आप चेकआउट करना, बहुत ही बेहतरीन कोर्सेज़ हैं। सिनॉप्सिस अपने स्पेशल कोर्सेज़ के लिए जाना जाता है। अगर आपको उसका वैलिडेशन चाहिए, Hindu and Indian Express in 5 minutes इस सीरीज़ में जाके देख लेना, दूसरों से कंपेयर कर लेना, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि सिनॉप्सिस ये चीज़ क्यों कहता है। कभी कोई इस के आसपास पहुंचने वाला नहीं है फ़िलहाल, एटलीस्ट आने वाले कुछ टाइम में। So thank you for watching, I hope कि मैंने आपको अपनी बात कन्वे कर दी। कहानी बेसिकली यही है, चीज़ें शॉर्ट रखो, क्रिस्प रखो, कम हो जाए कम ठीक है, लेकिन एग्ज़ाम तक लेके ज़रूर जाना।